फ्रेंड्स, MCSA Academy में आपका स्वागत है। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और एंजॉय के साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जैसा कि हम लोग साइंस के कई चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, तो अब आप लोग को साइंस में भी कॉन्फिडेंस आ गया होगा। अब आप लोग क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पा रहे होंगे और अब आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही होगी। जो भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी एग्जाम से में आए हैं, इसीलिए वीडियो को आप लोग ध्यान से देखा करें और क्वेश्चन समझने का प्रयास भी किया करें। और वीडियो का रिवीजन तो ज़रूर आप लोग बार बार रिवीजन ज़रूर किया करें, क्योंकि एक टाइम बाद सब कुछ भूलने लगता है यदि रिवीजन ना किया जाए तो। और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए आप लोग ध्यान से देखने की कोशिश किया करें। और अब आप लोगों को तो कोई भी दिक्कत नहीं हो रही, किसी भी एग्जाम्स में आप लोग इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो उसी क्रम में चलिए हम लोग बात कर लेते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुलक से है। बहुलक की बात कर लेते हैं, बहुलक क्या होता है और इसकी क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं। तो चलिए देख लेते हैं बहुलक। बहुलक जो होता है ये उच्च अणुभार वाले पदार्थ होते हैं जो साधारण अणु अर्थात जो एक एकलक होते हैं या मोनोमर जो होते हैं, इनके अनेक अणुओं के आपस में जुड़ने से जो बनते हैं, इस क्रिया को बहुलकीकरण कहते हैं। और बहुलकीकरण जो होते हैं ये दो तरह के होते हैं, प्राकृतिक बहुलक और संश्लेषित बहुलक। प्राकृतिक बहुलक जो होते हैं वो प्रकृति से प्राप्त बहुलकों को प्राकृतिक बहुलक कहते हैं, जैसे स्टार्च है, सेलुलोज है, प्रोटीन है, प्राकृतिक रबड़ है इत्यादि है। और संश्लेषित बहुलक जो होते हैं ये कृत्रिम रूप में कृत्रिम रूप में बनाए जाते हैं। जो कृत्रिम रूप में बनाए गए बहुलक को संश्लेषित बहुलक कहते हैं, जैसे नायलॉन, टेफ्लॉन, बैकेलाइट, टेरिलीन इत्यादि जो होते हैं आपके, ये संश्लेषित बहुलक होते हैं। और कुछ इसमें अर्ध संश्लेषित होते हैं जो सेलुलोज व्युत्पन्न, जैसे सेलुलोज एसीटेट जिसे रेयान कहते हैं, सेलुलोज नाइट्रेट, इस टाइप के कुछ उदाहरण भी हैं। और वस्तुतः जो बहुलक होते हैं ये चार मुख्य उद्योगों में प्रयोग किए जाते हैं। मुख्य आधार इसका होता है, चार मुख्य उद्योग जो इसके प्रमुख आधार होते हैं, जैसे प्लास्टिक उद्योग, प्रत्यास्थ बहुलक, रेशे और पेंट एवं वार्निश के लिए मुख्य आधार होता है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन के माध्यम से देखते हैं और भी डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है प्राकृतिक रबर का बहुलक है, आपको बताना प्राकृतिक रबर का बहुलक कौन सा है, एथिलीन, आइसोप्रीन, एसिटिलीन, हेक्सेन। तो चलिए बता दीजिए आंसर क्या हो सकता है। ये आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो प्राकृतिक रबर का बहुलक क्या है? तो बहुलकीकरण वह अभिक्रिया है जिसमें एक ही प्रकार के एक से अधिक अणु जो होते हैं आपस में जुड़कर कोई अधिक अणुभार वाला अणु बना लेते हैं, वो बहुलकीकरण कहलाते हैं। और बहुलकीकरण में जो भाग लेने वाले अणुओं को एकलक या उत्पाद को बहुलक कहा जाता है। और आइसोप्रीन जो होता है ये प्राकृतिक रबर का बहुलक होता है। और आइसोप्रीन एक रंगीन द्रव होता है जो पेट्रोलियम के भंजक आसवन द्वारा प्राप्त होता है। तो आपको आंसर पता चल गया कौन सा ऑप्शन है, आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो जाएगा। प्राकृतिक रबर का जो बहुलक होता है वो आइसोप्रीन होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। प्राकृतिक रबर निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से एक का बहुलक है? ब्यूटाडाइन, एथिलीन, आइसोप्रीन, स्टायरीन। तो चलिए आपका कौन सा ऑप्शन हो सकता है, इनमें से कौन है जो प्राकृतिक रबर का बहुलक है? तो आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या हो सकता है। अभी मैंने आपको बताया। तो प्राकृतिक रबर जो होता है ये आइसोप्रीन का बहुलक होता है। और आइसोप्रीन जो होता है एक कार्बनिक पदार्थ होता है और इसका जो फार्मूला होता है वो C H two double bond C C H three C H double bond C H two, ये होता है आपका जो आपका आइसोप्रीन है उसका फार्मूला होता है C H two double bond C C H three C H फिर डबल बांड सी एच टू, ये आपका फार्मूला होता है। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा, थर्ड जो है राइट हो गया। आपका प्राकृतिक रबड़ जो होता है वो आइसोप्रीन का बहुलक होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? आपको बताना इनमें से कौन है एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है। तो कोई एक है जो इसमें आपका प्राकृतिक नहीं है, वो कृत्रिम होगा या संश्लेषित होगा। तो पहला ऑप्शन ऊन, सेकंड है रेशम, थर्ड है चमड़ा, फोर्थ है नायलॉन। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो आपको पता होगा कि ऊन, रेशम, चमड़ा ये सब जो है ये आपका प्राकृतिक बहुलक होते हैं। ऊन, रेशम और चमड़ा प्राकृतिक बहुलक हैं, जबकि जो नायलॉन है ये आपका प्राकृतिक बहुलक नहीं है। नायलॉन अभी मैंने बताया कि ये जो होते हैं जो अर्ध संश्लेषित होते हैं, इस टाइप के जो होते हैं वो आपका ये संश्लेषित में भी आ सकता है। संश्लेषित मतलब वो होता है जो विभिन्न प्रकार के संश्लेषित बहुलक जैसे प्लास्टिक जो पॉलीथीन होते हैं, संश्लेषित रेशे में आपका नायलॉन सिक्स सिक्स आता है और संश्लेषित रबड़ आता है। ये सारे जो बहुलक हैं आपके ये प्राकृतिक बहुलक नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर सेलुलोजी रेशे का उदाहरण है? आपको बताना इनमें से कौन है जो गैर सेलुलोज का सेलुलोज रेशे का उदाहरण है, जो बिना सेलुलोज के है, ये बताना है। तो रेयान, लिनन, जूट, नायलॉन। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है आपका, इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो गया। तो रेयान, कॉटन, सन, जूट, लिनन ये सारे जो हैं ये सेलुलोज के बने होते हैं, जबकि आपका जो नायलॉन है, नायलॉन और पॉलिएस्टर ये सब आपका गैर सेलुलोज रेशे होते हैं, इसमें सेलुलोज नहीं पाया जाता है। तो आपके सेलुलोज वाले रेयान हो गया, लिनन हो गया, जूट हो गया, सन हो गया, कॉटन हो गया, ये सारे आपके सेलुलोज होते हैं। और लाइनान, नायलॉन और पॉलिएस्टर जो होते हैं ये आपके गैर सेलुलोज के उदाहरण होते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? आपको बताना प्राकृतिक रबर है जो किसका बहुलक है? Isoprene, styrene, vinyl acetate, acetate, propene. तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है इसका। तो आप लोग आसानी से आंसर दे सकते हैं, आपको पता ही है कि प्राकृतिक रबर का बहुलक, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है। तो मैंने अभी आपको बताया कि प्राकृतिक रबर जो होता है वो आइसोप्रीन का बहुलक होता है, और आइसोप्रीन एक प्रकार का कार्बनिक पदार्थ है और जिसका सूत्र होता है C H two double bond C H two double bond C C H two C C H three C H double bond C H two होता है। तो आपको पता चल गया कि आइसोप्रीन का जो फार्मूला है वो C H two double bond C C H three C H double bond C H two है। और आपका प्राकृतिक रबर जो है ये आइसोप्रीन का बहुलक है। आइसोप्रीन एक प्रकार का कार्बनिक पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थ जिसे कहते हैं जिसमें कार्बन उपस्थित हो। देखिए इसमें आपका कार्बन उपस्थित है तो ये आपका कार्बनिक पदार्थ हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक, यहाँ पे बहुलक होगा, कौन सा बहुलक एक थर्मोप्लास्टिक नहीं है? इसमें से कौन है जो एक बहुलक है और थर्मोप्लास्टिक नहीं है? टेफ्लॉन, नियोप्रीन, पॉलीस्टीरीन, पॉलीथीन। तो चलिए आंसर दीजिए, कौन सा आपका बहुलक है और थर्मोप्लास्टिक में नहीं है? तो क्या हो सकता है? तो नियोप्रीन जो होता है ये एक थर्मोप्लास्टिक नहीं है। नियोप्रीन जो होता है ये क्लोरोप्रीन का एक उच्च बहुलक होता है और यह एक प्रकार का कृत्रिम रबड़ होता है जिसका उपयोग पाइप, बेल्ट इत्यादि बनाने में होता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट हो गया? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो गया, नियोप्रीन। ये आपका थर्मोप्लास्टिक नहीं है, ये क्लोरोप्रीन का उच्च बहुलक है और इसका प्रयोग जो होता है कृत्रिम रबड़ बनाने में और पाइप और बेल्ट बनाने में किया जाता है। तो आपका ऑप्शन सेकंड राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बहुलक नहीं है? आपको पता नहीं इनमें से कौन है जो बहुलक नहीं है। घी, स्टार्च, प्रोटीन, रुई। तो चलिए आंसर दीजिए कौन सा आपका बहुलक नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये राइट हो जाएगा। घी जो है एक प्रकार का बहुलक नहीं है, बाकी सारे आपके बहुलक हैं। आपका स्टार्च भी बहुलक है, प्रोटीन भी है, रुई भी आपका बहुलक है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टिक में कौन सी गैस उत्पन्न होती है? पॉलीनाइट्रोजन, पॉलीहाइड्रोजन, पॉलीक्लोरीन, पॉलीएथिलीन। तो चलिए इसमें बता दीजिए, इसका भी आंसर आप दे दीजिए। तो प्लास्टिक जो होता है उसमें आपका प्लास्टिक जो होता है ये कुछ असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जैसे एथिलीन, प्रोपिलीन इत्यादि के बहुलकीकरण से प्लास्टिक का निर्माण होता है और ताप के प्रभाव के आधार पर प्लास्टिक को दो दो प्रकार में बांटा गया है, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। और थर्मोप्लास्टिक जो होता है ये थर्मोप्लास्टिक गर्म करने पर मुलायम तथा ठंडा करने पर पुनः कठोर हो जाता है, जैसे polythene, polystyrene, Teflon, polyvinyl chloride, nylon इत्यादि ये जो है थर्मोप्लास्टिक है। और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होता है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक गर्म करने पर मुलायम हो जाता है, जिसे हम अपनी इच्छा अनुसार कोई भी आकार दे सकते हैं, लेकिन पुनः गर्म करने पर यह मुलायम नहीं होता है, जैसे वैकेलाइट, ग्लिप्टन इत्यादि जो हैं। और कुछ है आप प्लास्टिक के बारे में जानते होंगे, जैसे पॉलीथीन है वो एथीन का बहुलक है, टेफ्लॉन जो है ये टेट्राफ्लोरोएथीन के बहुलकीकरण से पॉलीटेट्राफ्लोरोएथीन प्राप्त होता है, और पॉलीविनाइल क्लोराइड है, बैकेलाइट है, ये सारे जो हैं आपके प्लास्टिक में आ जाएंगे। तो प्लास्टिक में कौन सी गैस उत्पन्न होती है आपको बताना है। तो प्लास्टिक में पॉलीएथिलीन आपका गैस उत्पन्न होता है, आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में उपयोग किया जाता है? बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में कौन सा उपयोग किया जाता है? बैकेलाइट, पॉलीएमाइड, टेफ्लॉन, पॉलीयूरेथीन। तो चलिए इसका भी आंसर दीजिए, क्या हो सकता है? आपको तो ये पता ही होगा कि बुलेट प्रूफ जो वस्त्र बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है। तो आपका बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण में पॉली पैराफेनिनील और टेरेप्थोलैमाइड, जिसे पॉलीएमाइड भी कहते हैं, ये बहुलक का प्रयोग होता है और यह एक सिंथेटिक फाइबर होता है जिसका ब्रांड नाम जो है केवलर होता है। तो आपका बुलेट प्रूफ जैकेट का जो निर्माण होता है वो पॉली Polypara phenylene, polyparaphenylene terephthalamide, terephthalamide, terephthalamide जो होता है इसी को हम पॉलीएमाइड कहते हैं। इसका बहुलक होता है और यह एक सिंथेटिक फाइबर होता है जिसका नाम केवलर होता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो जाएगा, पॉलीमर एमाइड। तो बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? पॉली एमाइड का प्रयोग करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? Polyvinyl chloride, polyamide, polyethylene, polycarbonate. तो चलिए इसका भी आंसर दे दीजिए, अभी मैंने आपको बता ही दिया, तो इसका आंसर आप लोग आसानी से दे सकते हैं कि आप ये आपका आईएएस में, यूपीपीसीएस में और यूपीपीसीएस स्पेशल कई एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इस पर लगा लीजिएगा कि बुलेट बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए कौन सा बहुलक के रूप में प्रयुक्त होता है। तो बुलेट प्रूफ बनाने के लिए आपका पॉलीएमाइड जो होता है ये आपका बहुलक के रूप में यूज होता है। ओके, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में प्रयोग किया जाता है? बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में कौन सा यूज़ किया जाता है? तो polycarbonate, poly you urethane, polystyrene, polyamide. तो चलिए इसका भी आंसर आप लोग दे दीजिए कि बुलेट प्रूफ जो बुलेट प्रूफ खिड़की होती है उसके बनाने के लिए किसका इसमें यूज़ करते हैं। तो बुलेट प्रूफ जो खिड़की का निर्माण होता है वो पॉलीकार्बोनेट नामक बहुलक के द्वारा होता है, पॉलीकार्बोनेट नामक बहुलक के द्वारा होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए next question, bullet proof jacket के निर्माण में किस बहुलक पदार्थ का प्रयोग होता है? Nylon six six, rayon, Kevlar, Dacron. तो आपको बताना है कि बुलेट प्रूफ जो जैकेट होता है उसके निर्माण के लिए किस बहुलक का प्रयोग करते हैं। तो इसको भी अगर आप डिटेल ध्यान से सुने होंगे तो आसानी से इसका जवाब भी दे सकते हैं। तो चलिए आंसर देने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन हो सकता है। तो बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण के लिए केवलर नामक बहुलक का प्रयोग किया जाता है। और केवलर जो होता है एक सिंथेटिक फाइबर होता है और यह पॉली पैराफेनिनील, अभी मैंने आपको बताया कि पॉली पॉली पैरा पैराफेनिलीन पॉली पैरा पैराफेनिलीन टेरेप्थो टेरेप्थोलैमाइड टेरेप्थोलैमाइड ये जो होता है आपका ट्रेडमार्क इसका जो है नाम है। तो बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण के लिए केवलर नामक बहुलक का प्रयोग किया जाता है। और केवलर जो होता है एक सिंथेटिक फाइबर होता है और इसके निर्माण के लिए जो होता है पाली पैराफेनिलीन टेरेप्थोलैमाइड जिसे पॉलीएमाइड कहते हैं का बहुलक का ही प्रयोग किया जाता है। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। बुलेट बुलेट प्रूफ जो होता है जैकेट उसके लिए केवलर का यूज़ किया जाता है। तो बुलेट प्रूफ के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको ध्यान से वीडियो देख लीजिएगा, क्वेश्चन समझ लीजिएगा।
ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में प्रयोग किया जाता है? तो अभी मैंने इसके बारे में आपको बता ही दिया, तो ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो रेशेदार कांच, गन गन मेटल सी गन मेटल सीसा, लेमिनेटेड कांच। तो आपको बताना है कि बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है। ये आपका पीसीएस में आया हुआ एग्जाम क्वेश्चन है। तो बुलेट प्रूफ जो का होता है ये कांच मुख्य मूल रूप से साधारण कांच की अनेक परतों के बीच पॉलीकार्बोनेट की एक परत डालकर बनाया जाता है। जो बुलेट प्रूफ कांच बनाते हैं उसमें हम साधारण कांच की अनेक परतों के बीच में पॉलीकार्बोनेट की एक परत डाल देते हैं और इस प्रक्रिया के जो होते हैं उसके आमतौर पर नेमिलेशन कहा जाता है। और इस नेमिलेटेड कांच का जो है निर्माण या कांच का जो प्रयोग होता है वो बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण में किया जाता है। तो आपका लेमिनेटेड कांच जो हो जाए ये आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए हम लेमिनेटेड कांच का प्रयोग करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किन बहुलकों का उपयोग बुलेट प्रूफ वस्तुओं को बनाने में किया जाता है? केवलार, ग्लिप्टॉल, लेक्शान। तो कूट की सहायता से बताना है, एक दो, दो तीन, एक तीन, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो चलिए जल्दी से आंसर दीजिए, क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन हो सकता है। तो अब आप लोग बुलेट प्रूफ के बारे में तो आसानी से बता सकते हैं कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। तो केवलर और लेक्शान जो होते हैं, इस बहुलकों का जो उपयोग होता है वो बुलेट प्रूफ सीसा, डीवीडी, किचन के बर्तन इत्यादि बनाने में किया जाता है। और जबकि जो ग्लिस ग्लिप्टॉल है ये एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, इसमें जो है तन्यता नहीं पाई जाती है, इसीलिए इसका इस्तेमाल केवल पेंट के लिए ही किया जाता है। तो आपका कौन सा राइट हो गया? आपका ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। पहला और तीसरा केवलार और लेक्शान जो है ये आपका बुलेट प्रूफ शीशा, डीवीडी, किचन के बर्तन इत्यादि बनाने में इस बहुलक का प्रयोग किया जाता है। और आपका ग्लिप्टाल जो है एक प्रकार का थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है जिसमें तन्यता नहीं होती है, इसीलिए इनका इस्तेमाल केवल पेंट के रूप में किया जाता है। तो आपको ऑप्शन नंबर सेकंड छोड़ के बाकी दोनों हो जाएगा, पहला और तीसरा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। टेफ्लॉन तथा डेक्रॉन बहुलक हैं, नियोप्रीन संश्लेषित रबड़ है, पॉलीएथिलीन पॉलीथीन पॉलीएथिलीन का बहुलक है, प्राकृतिक रबर क्लोरोपीन है। तो उपयुक्त में से कौन से कथन है? एक दो तीन, एक दो चार, दो तीन चार, एक तीन चार। तो चलिए आंसर दीजिए कौन सा ऑप्शन होगा। ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। आपका जो टेफ्लॉन और डेक्रॉन है ये आपका बहुलक के उदाहरण है, ये आपका राइट है, पहला आपका सही है, टेफ्लॉन और डेक्रॉन जो होता है एक प्रकार का बहुलक है, ये आपका राइट है। नियोप्रीन जो है ये आपका संश्लेषित रबड़ है, इसके बारे में मैंने आपको बताया है कि जो नियोप्रीन है ये संश्लेषित रबड़ है, ये भी आपका राइट है। और आपका पॉलीथीन पॉली पॉलीएथिलीन का बहुलक है, ये भी आपका राइट है। और ये प्राकृतिक रबर जो क्लोरोपिन दे रहा है ये आपका गलत है। प्राकृतिक रबर जो होता है ये आइसोप्रीन का बहुलक होता है और जो रबर के वृक्ष के लेटेक्स के रूप में प्राप्त किया जाता है और कृत्रिम स्रोत से जो प्राप्त रबर होता है उसको संश्लेषित रबर या संश्लिष्ट रबर कहा जाता है।
संश्लिष्ट रबर जो होते हैं, इसके उदाहरण जो होते हैं वो polystyrene, duprene rubber, neoprene rubber, था, थायोकॉल रबर ये होते हैं। और पॉलीथीन, टेफ्लॉन और डेक्रान जो होते हैं ये बहुलक के उदाहरण होते हैं। और पॉलीथीन को आपको पता ही हो गया कि पॉलीएथिलीन का बहुलक है, तो आपका पहला, दूसरा, तीसरा राइट हो गया। पहला, दूसरा, तीसरा किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, टेफ्लॉन का सामान्य नाम है, टेफ्लॉन का सामान्य नाम क्या है? Polytetrafluoroethylene, polyvinyl chloride, polyvinyl fluoride, dichloro difluoromethane. तो आपको बताना है कि टेफ्लॉन का सामान्य नाम क्या है। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन जो होता है एक प्रकार का संश्लेषित फ्लोरो बहुलक होता है और इसका जो साधारण नाम है वो टेफ्लॉन होता है। और पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन जो होता है एक ठोस फ्लोरोकार्बन होता है, इसको हम पी टी ई एफ भी लिखते हैं, पी टी ई एफ भी लिखते हैं। तो आपका इसमें जो है ये एक ठोस फ्लोरोकार्बन होता है और इसका घनत्व जो होता है 2.2 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है और इसका जो गलनांक होता है वो 327 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और यह अनेक कार्यों के लिए उपयोगी होता है। और इसका जो मुख्यतः प्रयोग करते हैं वो बर्तन पर ना चिपकने वाली सतह के रूप में यूज़ किया जाता है टेफ्लॉन का। टेफ्लॉन आप देखे होंगे कि जो नॉन स्टिक बर्तन होता है उसमें आपका टेफ्लॉन का यूज़ किया रहता है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो गया? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, फर्स्ट राइट हो जाएगा टेफ्लॉन, ये पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन, ये आपका राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है? Alum, calomel, zinc chloride, zinc oxide. तो आपको बताना है कि किस पदार्थ का प्रयोग हम बर्तनों को चमकीला करने के लिए करते हैं। तो ये भी आपका यूपीपीसीएस मेंस में पूछा हुआ क्वेश्चन था 2015 में। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो जिंक ऑक्साइड का जो उपयोग होता है ये बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है। और बर्तनों को चमकीला बनाने में इस्तेमाल होने वाला जो अन्य ऑक्साइड होता है जैसे silicon dioxide, aluminium oxide, barium oxide, sodium oxide, ये सारे जो होते हैं आपको बर्तन को चमकीला बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपका ऑप्शन में जिंक ऑक्साइड दिया था, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, जिंक ऑक्साइड। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पॉलीमर नहीं है? आपको बताना इनमें से कौन सा है जो पॉलीमर नहीं है। नायलॉन, टेफ्लॉन, कैप्रोलेक्टम, पॉलीस्टाइरीन। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है, इसमें कौन सा ऑप्शन है जो पॉलीमर नहीं है। तो आपका कैप्रोलेक्टम जो है एक कार्बनिक यौगिक होता है और जिसका सूत्र होता है C S two, C S two का whole five C O N H, तो ये आपका कैप्रोलेक्टम का सामान्य सूत्र है, सी एच टू का होल फाइव है, सी है, फिर ओ है, एन एच है। ये आपका कैप्रोलेक्टम का फार्मूला है और यह नायलॉन के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। कैप्रोलेक्टम जो होता है पॉलीमर नहीं है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। बहुलक जो विशेषता बर्तनों पर ना चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, टेफ्लॉन, पॉलीस्टायरीन, पॉलीप्रोपनाइल। तो इसका आंसर तो आप आसानी से बता सकते हैं, मैंने आपका इस, आपको इसका डिटेल बता ही दिया। तो चलिए बता दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका हो सकता है जो बर्तनों पे ना चिपकने वाली कौन से बहुलक है इसमें। तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो जाएगा। टेफ्लॉन जो होता है ये विशेषता बर्तनों पर ना चिपकने वाली सतह के रूप में बहुलक का यूज़ किया जाता है। और पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन जो होता है एक संश्लेषित फ्लोरो बहुलक होता है, इसका जो साधारण नाम है वो टेफ्लॉन होता है। और टेफ्लॉन का जो घनत्व होता है वो 2.2 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है और इसका गलनांक 327 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और इसका जो कार्य होता है वो बर्तनों पर ना चिपकने वाली सतह के रूप में यूज़ किया जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो गया। ओके, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके निर्माण में फिनाल का प्रयोग किया जाता है? आपको बताना है इनमें से किसके निर्माण में फिनाल का प्रयोग होता है, पीवीसी के, नायलॉन के, पॉलीस्टाइरीन के, बैकेलाइट के। तो चलिए बता दीजिए कौन सा ऑप्शन हो सकता है राइट आपका इसमें। तो वर्ष 1907 में, वर्ष 1907 में Leo Baekeland, Leo Baekeland, Leo Baekeland, Leo Baekeland ने फिनाल और फॉर्मेल्डिहाइड की अभिक्रिया के फलस्वरूप बैकेलाइट का निर्माण किया था। तो वर्ष 1907 में लियो बैकलैंड ने फिनाल और फॉर्मेल्डिहाइड क्या आपस में अभिक्रिया कराया, अभिक्रिया के फलस्वरूप हमको बैकेलाइट का निर्माण प्राप्त हुआ। तो इस बार आपका ऑप्शन कौन सा राइट हुआ? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो गया। ओके, तो इस प्रकार फ्रेंड आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा, कुछ नई जानकारी मिली होगी, कुछ पुराना क्वेश्चन रिवीजन हुआ होगा। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखा करें और बार-बार रिवीजन ज़रूर किया करें, वरना आपको भूल जाएगा तो प्रॉब्लम होगी। और अब उम्मीद है कि अब आप लोग साइंस से कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब आप लोगों को कॉन्फिडेंस आ गया होगा क्योंकि हम लोग कई चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much all friends.